Very very good morning to all of you. तो आज आपका जो है एक new topic, new session market के ऊपर हम आज करने जा रहे हैं। आपके सिलेबस का ये आखिरी, आ, यूनिट है। तो आइए मार्केट में सबसे पहले हम पढ़ेंगे परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के बारे में। तो जैसा कि परफेक्ट कंपटीशन मार्केट की मैं बात कर रहा हूं, तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि मार्केट किसे कहते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि बताइए आप मार्केट, अ, किसे कहेंगे, तो आपके अंदर से आंसर यही आएगा मार्केट कि जहां पर, अ, सेल्स और परचेस होता है वो जगह जो है वो मार्केट होती है। आपके मन में ऐसी ऐसी बात आएंगी। तो जहां पर सेल्स और परचेस होगा उस जगह को हम मार्केट कहते हैं। अगर आपके मन में ये बात है तो डियर स्टूडेंट एक बात बताइए, मान लीजिए कि आप पार्क में हैं, पार्क में आप घूम रहे हैं, कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी कर रहे हैं और वहां पर कोई सामान बेचने के लिए आया और आपने वहां से खरीद लिया, तो सेल्स और परचेस पार्क में हो गया। तो क्या अब कल से आप उस पार्क को मार्केट बोलेंगे? क्या कल से आप ये बोलेंगे आप मार्केट जा रहे हो बैट उठा कर करके, बैडमिंटन उठा कर करके, ट्रैक सूट पहन कर करके कि कहाँ जा रहे हैं, मार्केट जा रहे हैं? तो मार्केट किसे कहते हैं? अगर आप ये कहते हैं कि जहां पर सेल्स और परचेस होगा वो जो है मार्केट हो जाएगा, तो इस हिसाब से अगर आपके घर में भी कुछ सेल परचेस हो गया तो उसको भी हम मार्केट घोषित तो नहीं कर सकते। मार्केट किसे कहते हैं? मार्केट उसे कहते हैं जहां पर सिर्फ अगर आप जा रहे हो परचेस करने के इंटेंशन से और कोई आ रहा है सेल करने के इंटेंशन से, दोनों के इंटेंशन इसी इंटेंशन से इकट्ठे हुए हो आप जिस जगह पर, वो जगह मार्केट होती है। जैसे जनरली अपने आसपास ऐसे कोई मार्केट के बारे में देखिएगा जहां पर आप जाते ही किस इंटेंशन से हैं, कोई और काम के पर्पज से नहीं जाते हैं, जहां पर आप जाते ही हैं परचेस के इंटेंशन से, वो आते ही हैं बेचने के पर्पज से, तो इसलिए वो एरिया क्या हो जाता है आपका, वो एरिया जो है मार्केट आपका हो जाएगा। क्लियर है? तो मार्केट के बारे में क्या कहते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन ये, explain the meaning of market. Market refer to the whole region, मतलब पूरा का पूरा वो area where buyers and sellers of a commodity are in contact, in contact to each other, effects purchase and sale for a commodity. वो दूसरे कांटेक्ट में इसलिए आते हैं ताकि वो सेल और परचेस करेंगे, वो एरिया का सारा का सारा एरिया क्या होगा आपका, आपका वो मार्केट होगा। अब मेरा अगला क्वेश्चन है, explain the meaning of perfect competition market. Explain the meaning of perfect competition market की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले देखिएगा आपको नाम से थोड़ा सा क्लियर हो जाना चाहिए। पहले हम इसके फीचर पर आते हैं, फिर आपको मीनिंग भी समझ में आ जाएगा। What is the main feature of perfect competition market? तो मेन फीचर की मैं बात करूं यहां पर, तो सबसे आपका नाम क्या है, परफेक्ट कंपटीशन। तो भैया कंपटीशन तो वहीं पर होगा जहां पर के वही परफेक्ट कंपटीशन है, मतलब कि काफी अच्छा खासा कंपटीशन है। तो कंपटीशन तो वहीं पर होगा जहां पर कि सप्लायर ज्यादा होंगे। एक अकेला सप्लायर है तो फिर किसी किस बात का कंपटीशन, कोई कंपटीशन नहीं। जैसे कि सिनेमा हॉल में आप देख लीजिएगा, एक ही सप्लायर बैठा रहता है, उसी को आप पॉपकॉर्न बेचना है, तो वहां पर देखिए कोई कंपटीशन नहीं है उसके साथ में। वो आराम से वो दस रुपए के पॉपकॉर्न को वो दो सौ रुपए, तीन सौ रुपए में, चार सौ रुपए में वो आराम से बैठ के बेच सकता है। तो बट ये मार्केट तो हमारा परफेक्ट कंपटीशन मार्केट है। परफेक्ट कंपटीशन तो जब क्रिएट होगा जब लार्ज नंबर ऑफ सेलर होंगे, जब सेलर की संख्या एक से ज्यादा होगा तभी तो उनमें कंपटीशन होगा। या फिर बायर्स में भी मैं बताऊं तो बायर्स भी लार्ज नंबर होंगे, तो very large number of supplier and buyers. तो ऐसा बाजार जहां पर कि सप्लायर और आपके बायर्स के जो है बहुत जो है अब बड़ा लेवल रहता है, बहुत बड़ा स्केल होता है, उस बाजार को हम क्या बोलते हैं, उस बाजार को हम बोलते हैं परफेक्ट कंपटीशन मार्केट। कोई भी एक ऐसा प्रोडक्ट आप उठा लीजिए जिसके लार्ज नंबर ऑफ, जैसे मान लीजिए कि कोल्ड ड्रिंक मैं एग्जांपल ले रहा हूं, पेप्सी बेचने वाले कितने लोग हैं, हर हैं आपकी गली में, मोहल्ले में, अगल में, बगल में, जितनी भी दुकानें सब जगह आपको पेप्सी कोल्ड ड्रिंक जो भी है आपको ये चीजें मिल जाएंगी। और इसके बायर्स कितने घर घर में है। तो large number of supplier and large number of buyers, ये किसका एक एग्जांपल है, ये एक एग्जांपल है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट का फीचर में से एक फीचर भी आप कह सकते हैं इसको। तो यहां पर क्या कहता है, very large number of buyers and sellers. Clear है जी? तो very large number of buyers and sellers. अब आप देखेंगे यहां पर कि very large number of buyers and sellers की मैं यहां पर बात कर रहा हूं। तो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले आप देखिएगा, अगर मैं एक मैंने एग्जांपल लिया, मान लीजिए कोई भी एक कोल्ड ड्रिंक है, मान लीजिए, चलिए एक एग्जांपल ले रहे हैं तो मैं ले रहा हूं एग्जांपल पेप्सी है मान लीजिए। तो यहां पर बात पेप्सी की करूंगा मैं, तो इतने नंबर ऑफ सप्लायर है ना इसके, इतने नंबर ऑफ सप्लायर है। देखिए दो चीजें होती हैं, एक होता है फर्म, एक होता है इंडस्ट्री, समझना होगा आपको। फर्म क्या होता है, जैसे मैं बोलूं पेप्सी, मैं बोल रहा हूं कोक, मैं बोल रहा हूं लिम्का, मैं बोल रहा हूं माजा, ये सारे फर्म है। और अगर मैं इनको क्या बोलूं, अगर मैं इनको बोलूं कोल्ड ड्रिंक, अगर इनको मैं एक चीज कहूं यहां पर कोल्ड ड्रिंक, तो ये कोल्ड ड्रिंक इसको हम क्या बोलते हैं, ये जो हमारे हैं ये हमारे होते हैं फर्म, और ये होती है इंडस्ट्री।
दोनों में फर्क आप समझिएगा क्या। तो आप जो है इसको हम इंडस्ट्री कहेंगे और ये जो है ये हमारे फर्म होते हैं, इसको हम फर्म कहेंगे। क्लियर है जी? तो इंडस्ट्री एक कैटेगरी को रिप्रेजेंट करता है और फर्म एक ब्रांड को रिप्रेजेंट करता है। तो मैं यहां पर एक बात कह रहा था कि मान लीजिए इतने नंबर ऑफ यहां पर जो हैं सप्लायर हैं कि एक मान लीजिए पेप्सी बेचने वाला एक कोई दुकानदार नाराज होकर के बोले कि मैं कल से पेप्सी नहीं बेचूंगा, अब मैं दुकान बंद कर रहा हूं। तो एक बात बताओ जरा मुझे, क्या आप जो कंज्यूमर हैं आप उनके आगे जाओगे कि महाराज अगर आप बंद कर देंगे तो फिर हम किस तरीके से पार्टी वगैरह में कोल्ड ड्रिंक पियेंगे, हम किस कोल्ड ड्रिंक फिर हम कहाँ से लाएंगे, हम कहाँ से फिर पेप्सी लाएंगे, ऐसा मत करो, कोई गलती हो गई तो हमें माफ़ कर दो, प्लीज़ आप दुकान खोलो। क्या आपका ऐसा बिहेवियर रहेगा? बिल्कुल भी नहीं रहेगा। आप बोलोगे आपको कोई फर्क भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक इतने मार्केट में इतनी ज़्यादा सप्लाई है इसकी कि एक इंडिविजुअल जो सप्लायर है वो बहुत जो है माइक्रो पोर्शन है उसका, बहुत छोटा हिस्सा है एक इंडिविजुअल सप्लायर। अगर वो सप्लाई ना भी करे तो पूरे मार्केट सप्लाई को अफेक्ट नहीं कर सकता है। सप्लाई अगर वो करे भी तो मार्केट सप्लाई के ऊपर कोई खास ज्यादा फर्क देखने को नहीं मिलेगा। तो इसलिए एक सिंगल सप्लायर, एक individual single supplier market supply को इफेक्ट नहीं कर सकता है, इसलिए वो प्राइस को इन्फ्लुएंस भी नहीं कर सकता है, प्राइस को इफेक्ट भी नहीं कर सकता है। तो यहां पर एक बात समझ में आपको आ गई कि सिंगल सप्लायर प्राइस टेकर नहीं होता है, वो अपने हिसाब से प्राइस नहीं रख सकता है कि मेरा ब्रांड है मैं इसको जो मर्जी प्राइस रखूं, बिल्कुल नहीं रख सकता प्राइस वो। चलिए बात कंज्यूमर की कर लेते हैं। अगर आप नाराज होकर के किसी दुकान वाले के आगे बोलोगे कि ऐसी बात आपने बोल दी है, अब मैं पेप्सी पीना बंद कर रहा हूं, तो दुकान वाले जो है आपके पैरों में नहीं गिरेंगे। अन्नदाता अगर आप बंद कर देंगे तो फिर हमारा घर परिवार कहाँ से चलेगा? बिल्कुल भी नहीं होगा ऐसा। मेरी बात समझे? वो बिल्कुल भी आपके आ, नहीं पड़ेंगे। आप बोलोगे आप नहीं पीना चाहते मत पीजिए, क्योंकि इतने नंबर ऑफ बायर्स हैं, इतना मार्केट डिमांड इतना बड़ा है कि एक इंडिविजुअल जो है, एक, एक इंडिविजुअल कंज्यूमर बहुत माइक्रो हिस्सा वो भी है पूरे मार्केट डिमांड का, वो भी मार्केट डिमांड को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता है। और वो जो मार्केट डिमांड को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता है तो फिर वो प्राइस में किसी प्रकार का जो है अफेक्ट नहीं कर सकता है। तो यहां पर प्राइस टेकर नहीं तो सप्लायर है और ना ही प्राइस टेकर जो है वो कंज्यूमर है। दोनों ही की दोनों जो है, सॉरी, ना तो प्राइस मेकर या टेकर कह लो, sorry price maker, price maker ना तो सप्लायर है और प्राइस मेकर नहीं तो यहाँ पर कंज्यूमर है। दोनों के दोनों क्या है, दोनों के दोनों प्राइस जो है टेकर है, मतलब कि प्राइस को एक्सेप्ट करते हैं दोनों के दोनों। ये बात समझ में आपको आई?
क्लियर है जी, ये बात समझ में आई? तो आप सोचेंगे यार प्राइस निर्धारक, मैं थोड़ा सा हिंदी में बताता हूँ क्योंकि अब मैं ना, अ, इस सेशन में थोड़ा सा हिंदी मीडियम वाले बच्चों के साथ ऐसा रहा कि प्रॉपर क्लास नहीं मिल पाई, बट मैं हिंदी लैंग्वेज का यूज़ नहीं कर पाया। बट जनरली जो है, अ, अगले टाइम में कोशिश पूरी रहेगी और कि आपका हिंदी मीडियम का एक अलग बैच चलेगा और आपका इंग-, इंग्लिश मीडियम का एक अलग, ऐसा कोशिश करेंगे। अदरवाइज मैं हिंदी का भी इस्तेमाल करता हूँ। इसका नाम है पूर्ण प्रतियोगिता बाजार। जैसे नाम से ही स्पष्ट हो जाता है कि पूर्ण प्रतियोगिता, पूरी तरीके से प्रतियोगिता का होना। तो प्रतियोगिता जब होगी जब भागीदारी ज्यादा होगी। तो यहाँ पर जो विक्रेता है उनकी संख्या भी बहुत अधिक होती है और जो क्रेता है, खरीदने वाले हैं, उनकी संख्या भी बहुत अधिक होती है। विक्रेताओं की संख्या इतनी अधिक होती है कि एक अकेला एक, एक विक्रेता बाजार पूर्ति को प्रभावित नहीं कर सकता है। बाजार पूर्ति अगर वो थोड़ा, अगर वो अपना जो है थोड़ा सप्लाई बढ़ा दे तो बाजार पूर्ति पे कोई खास फर्क देखने को नहीं मिलेगा। सप्लाई कम भी कर दे तो बाजार पूर्ति पे कोई खास फर्क देखने को नहीं मिलेगा। इसलिए वो बाजार पूर्ति को प्रभावित नहीं कर सकता है और इसलिए वो कीमत का निर्धारक नहीं है, कीमत का स्वीकारक होता है। वो खुद कीमत जो चल रहा है बाजार में उसी को स्वीकार कर करके वो रखना पड़ता है, वो खुद कीमत का निर्धारक नहीं होता है। और बात मैं करूंगा एक उपभोक्ता की भी, तो इतनी बड़ी संख्या में यहां पर उपभोक्ता पाया जाता है कि पूरे बाजार मांग का एक उपभोक्ता बहुत सूक्ष्म भाग होता है और वो अकेला बाजार मांग को प्रभावित नहीं कर सकता है, इसलिए वो भी कीमत का निर्धारक नहीं बन सकता है। वो कीमत को उसको भी स्वीकारक रहता है, उसे भी कीमत को जो है स्वीकार करना पड़ता है। ये भाई बात हिंदी मीडियम वाले बच्चे जो हैं बताइए समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? क्लियर है? तो आपको ये बात समझ में आई? फीचर क्या था आपका परफेक्ट कंपटीशन मार्केट का? Very large number of buyers and sellers. तो in a, in a perfectly competitive market there are very large number of buyers and seller. Implication of very large number of buyer मतलब कि बहुत अधिक संख्या में उपभोक्ता होने के कारण एंड सेलर, बहुत अधिक संख्या में सप्लायर होने के कारण, is that the number of seller is a so large that the share of each seller is insignificant. इतनी बड़ी संख्या में सेलर होने के बावजूद एक जो है ईच सेलर जो है बहुत इनसिग्निफिकेंट शेयर होता है उसका इन टोटल सप्लाई में। Hence an individual seller can not influence the market price. एक अकेला जो सेलर है वो मार्केट प्राइस को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता है। Similarly single buyer shares in the total purchase is so insignificant because of their numbers that in the individual buyer can not influence the market price. वो भी मार्केट प्राइस को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है?
Under such condition price of a commodity is determined by the market forces demand and supply. इसको आपको मैंने एक, अ, अ, आपको जो है application of demand and supply में बताया था मैंने कि यहाँ पर जो प्राइस डिसाइड होता है वो, वो कौन करता है, फिर से बताऊंगा आगे इसमें आएगा, वो कौन करता है, वो मार्केट की डिमांड एंड सप्लाई जहां पर इक्वल होता है वहां पर प्राइस सेट हो जाता है, कोई इंडिविजुअली इस प्राइस को सेट नहीं करता है। पहले विशेषता समझ में आई। दूसरा क्या होता है इसमें, दूसरा देखने को मिलेगा आपको होमोजीनियस प्रोडक्ट। होमोजीनियस प्रोडक्ट का मतलब क्या कहते हैं, इसको हम बोलते हैं समरूप वस्तु। समरूप, इसको बेटा हम कहेंगे क्या, इसको हम बोलेंगे समरूप वस्तु। होमोजीनियस प्रोडक्ट क्या होता है, समरूप वस्तु, मतलब कि समरूप का मतलब जो दिखने में, मतलब कि कलर में, वेट में, टेस्ट में, पैकिंग में सेम हो, एक समान हो, उसको बोलते हैं समरूप, एक जैसा दिखने वाला। तो परफेक्ट कंपटीशन का जो प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है, वो होमोजीनियस होता है, वो समरूप होता है, वो एक जैसा रहता है। अब आप बताइए कोई ऐसे बोलेगा कि यार तुम्हारी पेप्सी तो काली है, हम्म, मेरे गांव की पेप्सी हरी होती है, कोई बोलेगा? कहीं से भी पेप्सी पी लो आप, भारत में, भारत के किसी भी गांव से, विदेशों में, कहीं से भी आप पी लीजिए। वैसे मैं पेप्सी का नाम इतनी बार बोल चुका हूं कि पेप्सी वाले को मुझे जो है कुछ तो एडवर्टाइजमेंट के लिए कुछ तो देना चाहिए। हाँ जी, तो चलिए समझते हैं इस चीज को। तो पेप्सी आप कहीं से भी ले लें, आप बताओ उसका वेट, पैकिंग, कलर कुछ भी चेंज मिलेगा? कुछ भी चेंज आपको नहीं मिलेगा, आपको जो है एक जैसा ही आपको देखने को वहां पर मिलेगा। इसको हम क्या बोलते हैं, होमोजीनियस प्रोडक्ट हम देखें, इसको हम बोलते हैं। लेकिन आप बाकी चीजों आपको बारे में, अरे छोले भटूरे हो गए, आप देखिएगा आपको पंद्रह रुपए वाले प्लेट भी आपको मिल जाएंगे, पचास वाले मिल जाएंगे, सौ वाले भी मिल जाएंगे आपको। तो वहां पर क्वालिटी का, टेस्ट का, वेट का, इनका फर्क आ जाता है। पर जो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट की जो गुड कमोडिटीज होती हैं, ये बिल्कुल क्या होती हैं, ये बिल्कुल सेम होती हैं, कलर में, टेस्ट में, वेट में, पैकिंग में बिल्कुल एज इट इज सेम रहेंगी। मेरी बात समझे? तो यहां पर क्या होता है, इसको हम बोलते हैं होमोजीनियस प्रोडक्ट बोलते हैं। और एक बात आप समझिए जरा, जैसे छोले भटूरे के प्राइस तो अलग-अलग होते हैं, वही पंद्रह रुपए के मिल रहे हैं छोले भटूरे और छोले भटूरे आपको सौ रुपए के मिल रहे हैं, बट, बट कंज्यूमर क्यों सौ रुपए दे रहा है जब पंद्रह रुपए के मिल रहे हैं? तो बताइए, क्योंकि क्वालिटी का फर्क है, क्योंकि प्रोडक्ट डिफरेंशिएट है, तो इसलिए अलग पेमेंट पॉसिबल है क्रिएट करना, अलग प्राइस पॉसिबल है क्रिएट करना। जब होमोजीनियस प्रोडक्ट है, मेरे साथ में दुकान पे भी वही चीज मिल रही है, मेरे पास में वही चीज मिल रही है पेप्सी, तो वो पेप्सी तीस की बेच रहा है, मैं पेप्सी पचास की बेच रहा हूँ या पेप्सी पैंतीस की बेच रहा हूँ, तो कंज्यूमर मुझसे क्यों लेगा? एक बात बताइए आप मुझे।
सेम चीज उसको जब सस्ते में मिल रहा है तो वो कम क्यों लेगा? अब मान लीजिए मैं दो जगह पर एप्लीकेशन में पढ़ा रहा हूं, एक जगह पर मेरी फीस कम है, एक पे ज्यादा है, आप पढ़ाई मैं ही रहा हूं, तो आप क्यों ज्यादा वाले पे मुझसे पढ़ोगे, बताइए जरा। तो होमोजीनियस प्रोडक्ट होने की वजह से क्या होता है कि इसकी प्राइस डिफरेंशिएट नहीं होती है। आप कहीं से भी लेंगे तो प्राइस आपकी क्या हो जाएगी, लेकिन कंडीशन क्या है, large number of buyer and supplier होना चाहिए। कहीं आप बोलो सर हम तो सिनेमा हॉल से लेकर आए थे दो सौ रुपए में एक ग्लास कोल्ड ड्रिंक, बच्चे पूरा परफेक्ट कंपटीशन मार्केट होना चाहिए ना आपका। Large number of buyer, large number of seller, cinema hall में कहाँ है लार्ज नंबर ऑफ सप्लायर, वहां तो होगा, आप पहाड़ों पर चले जाएंगे वहां भी शायद आपको महंगा मिल सकता है। तो large number of buyer, large number of supplier जहां पर होगा और होमोजीनियस प्रोडक्ट देखने को मिलेगा, वो होमोजीनियस प्रोडक्ट का आपको डिफरेंशिएट प्राइस नहीं मिलेगा, कहीं भी से भी लेंगे प्राइस आपको सेम मिलेगा। कहीं ना कहीं सर आज आपका छोले भटूरे खाने का मन कर रहा है क्या? छोले भटूरे, खैर छोले भटूरे का टेस्ट तो मेरा मानना है सब दिल्ली वाले जानते होंगे कि कैसे कहते हैं। खाने के मामले में जो टेस्ट दिल्ली में मिल जाता है, आप कहीं भी घूम लीजिए, पैसा भी डबल और खाने का टेस्ट भी आधे के बराबर नहीं रहता है किसी भी चीज में। खैर इसलिए हम दिल्ली वालों के लिए ना बाहर सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। बाहर वाले तो दिल्ली में बहुत खुशी खुशी रह लेते हैं, बहुत खुशी खुशी, लेकिन हम लोग बाहर चार दिन से पांचवें दिन अपने घर की याद आ जाती है हमें। पास हो जाओ पहले अच्छे नंबर से, फिर उसके बाद आपको बुला करके आपको छोले भटूरे खिलाएंगे यहाँ के फेमस। हाँ जी चलिए देखिए जरा, दिल्ली का कौन कौन है आप में से जो दिल्ली के और दिल्ली के बाहर के भी कौन कौन से स्टेट से आप हो सारे, चलो अपने स्टेट के नाम लिखो, देखिए कि भाई हमारे पास में बच्चे कहाँ कहाँ के हैं, दिल्ली में कहाँ से हैं और बाकी दूसरे स्टेट में कहाँ से हैं। अच्छा यहाँ पे कासिम तो भैया नोएडा से हैं, नोएडा तो हमारे अगल बगल में ही है, आते जाते रहते हैं। फरीदाबाद भी तो भैया अगल बगल का ही है, यहाँ भी रहता है आना जाना। नेहा गुप्ता भी है, अरे मैक्सिमम बच्चे दिल्ली के हैं। जीतू कुमार बिहार से हैं जी, स्नेहा गर्ग दिल्ली, झारखंड दिल्ली नजफगढ़, शुभम, दीपक मौर्य दिल्ली, दिल्ली नोएडा, सना किशन नगर, बदरपुर दिल्ली, चलिए हाँ जी, आगे बढ़ते हैं, कंटिन्यू, कंटिन्यू करते हैं। तो, अ, the product, uh, afford for sale in the market are homogeneous. The product sold in identical in all respect like size, shapes, quantity, color, etcetera. Since each firm, uh, produce 100% identical, uh, goods product, their products can be, uh, substitute for each other. So, uh, the buyers has not specified preferences to buy from the particular seller only. ये सब जगह सेम ही मिलता है, तो बायर ये नहीं कहेगा, जैसे हम कई बार होता है ना खाने पीने की चीजों के मामले में कहते हैं कि यार उसके वो, अ, समोसे खाओ, उसके जो है वो चीजें खाओ, लेकिन होमोजीनियस जो प्रोडक्ट होते हैं, जो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट प्रोडक्ट होते हैं, उसको लेकर के हम जो है स्पेसिफाइड नहीं होते हैं कि भैया उसकी कोल्ड राकेश की पेप्सी पी के देखो एक बार, समझे, वो तो आप कहीं से भी ले लो यार, समझे। तो implication of homogeneous product, the buyers treat the product as the identical. भैया जब अगर प्रोडक्ट होमोजीनियस है तो बायर्स को पहले से पता होता है कि क्या रेट है, क्या टेस्ट है, क्या वेट है, क्या क्वांटिटी है। कोई उसको पागल नहीं बना सकता परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में। वो, वो प्राइस पूछता भी नहीं है कंज्यूमर, पता होता है कि इसकी प्राइस क्या है, उसे पता होता है क्या टेस्ट है। उसमें कंज्यूमर को जो है, कंज्यूमर पहले से आइडेंटिकल चीज है। Therefore the buyers are willing to pay only the same price for the product for all firm in the industry. It also implies that no individual firm is in the position to charge a higher price. आपके बगल वाला उसी चीज की ज्यादा कीमत लेगा तो आप क्यों कोई कंज्यूमर लेगा, तो अपने कंज्यूमर लूज कर देगा अगर ऐसा करेगा तो। क्लियर है जी, क्लियर है, ठीक है जी। चलो आगे कंटिन्यू करें। ये बात समझ में आपको आई नहीं आई कि समरूप वस्तु जो गुण में, आकार में, वजन में एक समान रूप पर हो उसको हम समरूप वस्तु कहते हैं। और समरूप वस्तु में जो है कीमत, अ, भिन्न नहीं पाई जाती, कीमत भी समरूप होती है, क्योंकि एक जैसी वस्तु के लिए उपभोक्ता अलग-अलग कीमत देने के लिए तैयार नहीं होता है। तो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट का जो प्रोडक्ट होता है उसमें होमोजीनियस प्रोडक्ट देखने को मिलता है। Freedom of entry and exit, ये क्या है इसको समझते हैं। Freedom of entry and exit, देखिएगा परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के अंदर क्या होता है कि जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं कि ये हो गया फर्म, ये हो गया इंडस्ट्री, ठीक है, और मान लीजिए यहां पर जो है आ, कोक, कोक ये डिसीजन लेता है, कोक ये कहता है कि मैं आज से कोल्ड ड्रिंक नहीं बेचूंगा, मैं कोल्ड ड्रिंक के इंडस्ट्री में काम नहीं करूंगा। कोक कहता है मैं कोई और प्रोडक्ट पे अपना काम करना चाह रहा हूं, अपना इसने अपना प्लान बना लिया है, कोल्ड ड्रिंक की इंडस्ट्री से जाने के बारे में इसने सोच लिया है, ये किसी और इंडस्ट्री में, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में या कोई भी अदर एक्स वाई जेड इंडस्ट्री में ये अब इन्वॉल्व होने की इच्छा है इसकी। तो यहाँ पर कोक ने डिसाइड कर लिया मैं कोल्ड ड्रिंक इंडस्ट्री में काम नहीं करूंगा, यहाँ दस दस रुपए में लेमन जीरा पता नहीं क्या क्या आ रहा है भैया, कंपटीशन बड़ा टफ हो गया है। तो ये आपने को, ये किसने सोचा, ये कोक ने सोचा। तो बाकी लोग क्या, माजा, पेप्सी, लिम्का, ये क्या बोलेंगे कि यार कोक आप चले जाओगे तो हमारा मन नहीं लगेगा, आप प्लीज मन जाओ, आप जा नहीं सकते हो, आप गए तो इतने सारे लोग जो पेप्सी पीते, जो कोक पीते हैं, उनका क्या होगा, आपको नहीं, आप जा ही नहीं सकते हो। ऐसी कोई बात नहीं है, वो जा रहा है तो वो उसको अपना इजीली वो यहां से वाइंड अप करके जा सकता है। तो फ्री एग्जिट है किसी भी फर्म के लिए इंडस्ट्री से, वो इस इंडस्ट्री से किसी भी इंडस्ट्री का कोई भी फर्म है वो फ्रीली जा सकता है, उसको पूरा फ्रीडम है। परफेक्ट कंपटीशन मार्केट की मैं बात कर रहा हूं, सभी में नहीं होता है फ्रीली। अब आप रेलवे देख लो एक एग्जांपल, रेलवे में एक प्लान बनाया रात को और सुबह से रेलवे बंद कर दी, ऐसा नहीं हो सकता है। मेरी बात समझे नहीं समझे? लेकिन जो परफेक्ट कंपटीशन की जो है गुड्स है, प्रोडक्ट है, मतलब कोई भी सप्लायर की मैं बात कर रहा हूं यहां पर, फ्री एंटर एग्जिट में फर्म की बात कर रहा हूं, ठीक है ना। फर्म एग्जिट कर सकता है। और मान लो आपका ही नाम है, जैसे आपका क्या नाम है, मान लीजिए अक्षय है, कोई अ, अक्षय कोल्ड ड्रिंक नाम करके जो है कोई चीज जो है वो चाह रहा है कि वो लॉन्च करना, वो कोल्ड ड्रिंक की इंडस्ट्री में आना चाह रहा है, तो बाकी ये लोग मना नहीं करेंगे अक्षय को कि ये माजा वाले, लिमका वाले, बाकी ये मना नहीं करेंगे कि भैया अक्षय आप हमारे पेट पे लात क्यों मार रहे हो, आप नहीं आ सकते हो। अक्षय अपना चाहे तो आज की डेट में अपने को अपनी जो है कोई कोल्ड ड्रिंक लॉन्च कर करके वो कोल्ड ड्रिंक इंडस्ट्री में आ सकता है। तो बेसिकली होता क्या है जरा समझिएगा, जब स्टार्टिंग में, जब कोई भी मार्केट स्टार्टिंग फेसेस पे होता है, तो जब यहां पर कोई भी मार्केट स्टार्टिंग फेसेस पे होगा तो वहां पर कुछ फ्यू नंबर ऑफ सप्लायर होते हैं, एकदम से ज्यादा नहीं हो जाते हैं। जब फ्यू नंबर ऑफ सप्लायर होते हैं, कुछ कमी, जैसे कि कोई नई नई कॉलोनी, कोई नया नया एरिया देखोगे तो वहां आपको इक्का दुक्का दुकान आपको शुरू में नजर आएंगे। तो फ्यू नंबर ऑफ सप्लायर होने की वजह से क्या होगा कि अब, अ, अब नॉर्मल प्रॉफिट होगा, मतलब कि सुपर प्रॉफिट होगा। सुपर प्रॉफिट मतलब कि एक होता है कि भैया पैसा कमाना और एक होता है कि भैया पैसा अच्छा खासा कमा लेना। तो जब अच्छा खासा कमा रहा होता है, दुकान में भीड़ लदी हुई है और बहुत पैसा कमा रहा है, इसे कहते हैं सुपर प्रॉफिट। तो इनिशियल स्टेज पर कुछ फ्यू फर्म्स होती हैं और वो सुपर प्रॉफिट अर्न कर रही होती है। उसके सुपर प्रॉफिट को देखते हुए कुछ जो है नई फर्में अट्रैक्ट होती हैं और वो भी इंडस्ट्री में कूद जाती हैं, भैया हम भी कमाएंगे।
और फिर इंडस्ट्री में क्या होता है, नंबर ऑफ फर्म्स जो है वो बढ़ जाते हैं, और नंबर ऑफ फर्म्स बढ़ जाने की वजह से फिर प्राइस जो है वो फॉल हो जाता है। और जब प्राइस फॉल होता है तो वो सुपर प्रॉफिट वो नॉर्मल प्रॉफिट में आ जाता है। और जब वो नॉर्मल प्रॉफिट आपका जो है एक टाइम पर आपका लॉस में आने लग जाता है तो फिर फर्में छोड़ छोड़ के फिर वापस जाने लग जाती है। तो ये साइकिल चलता रहता है। इसके वजह से क्या होता है कि फर्म सिर्फ शॉर्ट रन में ही फ्री एंट्री और फ्री एग्जिट फर्म के होने की वजह से फर्म कोई सिर्फ छोटे समय के लिए ही सुपर प्रॉफिट कमा सकता है। लॉन्ग रन तो भूल जाओ, लॉन्ग रन में तो आप जो है नॉर्मल प्रॉफिट ही कमाओगे, क्योंकि आने वाले समय में जो है, क्लियर है। Implication of homogeneous product is the buyers treat the product as the identical. ये तो मैंने होमोजीनियस के बारे में बता दिया। अब मैं आपको किसके बारे में बता रहा था यहाँ पर, point number 3, freedom of entry and exit. Every seller has to the freedom to entry or exit the industry. There are no artificial and natural barriers for the entry of the new firms and exit of the existing the firm. It ensures absence of the abnormal profit and the abnormal losses in the long run. Long run में या तो आपका जो है एक नॉर्मल प्रॉफिट ही हो पाएगा। Implication of freedom of the entry and exit that all firm will earn only normal profit in the long run. मेरी बात समझे? A firm can earn abnormal profit or losses in the short run. कुछ समय के लिए ही होता है, अदरवाइज लंबे समय में तो उनको नॉर्मल प्रॉफिट मिलता है। But in the long run any abnormal profit induces new firm to enter the market. Abnormal profit क्या करता है, नए फर्मों को आ जाती हैं। It increase the total supply and reduce the market price. This trend continues till profit are reduce to normal. जब तक प्रॉफिट एबनॉर्मल से गिर करके नॉर्मल नहीं हो जाता है। ये बात समझ में आपको आ रही है? अब बात करते हैं हम परफेक्ट नॉलेज। परफेक्ट नॉलेज की किसकी नॉलेज की बात कर रहे हैं, या कंज्यूमर की नॉलेज की बात कर रहे हैं हम, among the buyers and seller, दोनों की बात कर रहे हैं। तो खैर खासकर बायर्स की, अगर आप कहीं पर भी, अगर आप जैसे कि मान लीजिए कि आप कोई खाने का सामान लगवाते हैं तो पहले आपको उसके रेट, उसके मेन्यू को देखना पड़ता है। आपको उसके बारे में आपको कोई अवेयरनेस नहीं होती है, आपको ये नहीं पता होता कि इसका प्राइस क्या होने वाला है, आपको ये नहीं पता होता कि इसका वेट, इसका टेस्ट कितना देने वाला है। कई बार फुल प्लेट किसी का, कासिम, हाँ कासिम पूछो, हाँ कासिम पूछिए। हाँ जी, तो हम बात किसकी कर रहे थे, हम बात कर रहे थे यहाँ पर परफेक्ट नॉलेज। तो परफेक्ट नॉलेज जैसे कि अदर मार्केट्स की अगर मैं बात करूँ तो अदर मार्केट्स के अंदर अगर आप देखेंगे तो जैसे आप एक रेस्टोरेंट में खाने के लिए गए तो वहाँ पर आपको आइडिया नहीं होता है कि क्या प्राइस रहने वाला है, कितनी क्वांटिटी आने वाली है, कैसा हेलो, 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 हाँ जी, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको जो है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट का जो गुड्स प्रोडक्ट होता है लाइक पेप्सी, आपको पहले से पता होता है कि उसका क्या वेट आएगा, क्या कलर आएगा, क्या टेस्ट होगा और क्या प्राइस होगा। हेलो, हेलो, हाँ जी, देखिएगा अब यहाँ पर आपके पास में परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के कोई भी प्रोडक्ट आप लेते हैं तो आप पहले से ही वहाँ पर अवेयर होते हैं उसके प्राइस।
हेलो, हेलो, हेलो। तो आपको ये समझ में आ गया, परफेक्ट, अ, नॉलेज। हेलो।